हाय एवरीबॉडी, आज की जो हमारी वीडियो है वो सी से शुरू होने वाले सारे शब्द हम करेंगे जिनकी हिंदी वोकैबुलरी हमारे को पेपर में आ सकती है। तो let's start with the alphabet C words. सबसे पहला वर्ड है हमारा camera. Camera is, we all know that, बंद कमरा, camera is one and the same thing. Second is case law. What do you mean by case law? Case law को हिंदी में हम बोलेंगे निर्णयोत्पन्न विधि। इसका केस लॉ को आप ऐसे भी कह सकते हैं, कोई भी जो केस होता है उसकी जो पुरानी जो केस की जो डिटेल्स होती है उसको हम केस लॉ बोलते हैं। प्रॉपर हिंदी मीनिंग तो इसका निर्णयोत्पन्न विधि है। केविएट एक्टर, अब आपने ये टॉपिक पहले भी पढ़ा है, caveat actor, caveat venditor, caveat emptor, ये हमने वर्ड्स पहले भी किए हुए हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ केविएट एम्प्टर का मतलब। Caveat emptor, E M P T O R, caveat emptor is when buyer is responsible. जब आपका विक्रेता सावधान रहे, ये वाला सिद्धांत होता है, उसको हम कहते हैं केविएट एम्प्टर। मतलब अगर कोई किसी को कोई चीज़ बेच रहा है तो जो खरीदने वाला है अगर कोई गलती होगी तो उसकी जिम्मेदारी मानी जाएगी, उसको कहते हैं केविएट एम्प्टर। और केविएट एक्टर क्या होता है? जो कार्य करने वाला जब सावधान रहे, जिसने काम किया है उसको कहा जाता है be aware. And who is caveat venditor? विक्रेता सावधान रहे, ठीक है। केविएट एम्प्टर is क्रेता सावधान रहे, केविएट वेंडिटर is विक्रेता सावधान रहे, एंड केविएट एक्टर is कार्य करने वाला सावधान रहे। ये तीन चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। Then next is your cross examine. Cross examine करना मतलब जब आप किसी और के गवाह के साथ क्वेश्चन आंसर्स करते हैं उसको हम क्रॉस एग्जामिनेशन बोलते हैं। तो इसको हिंदी में बोल देंगे, बोलेंगे प्रति परीक्षा करना, प्रति परीक्षा करना। चैम्पर्टी, चैम्पर्टी क्या होता है? वाद्य व्यवसाय। वाद्य व्यवसाय का मतलब क्या है यहाँ पर? चैम्पर्टी is a person, एक ऐसा थर्ड पर्सन जब किसी केस के बीच में इंटरफेयर करता है जिसका केस से कोई लेना देना नहीं है, जब वो इंटरफेयर करता है सिर्फ इसलिए कि अगर ये केस जब सॉल्व होगा तो इसमें से बेनिफिट्स मैं भी लूँगा, उसको कहते हैं चैम्पर्टी। चैम्पर्टी इज वाद्य व्यवसाय, मतलब किसी थर्ड पर्सन के आ, का इंटरफेयर करना केस के बीच में ताकि वो after getting the case solve वो उसमें अपना बेनिफिट उठा सके। चेस्टिटी, चेस्टिटी is सतीत्व, पवित्रता, मतलब प्योर सेक्सुअली, सेक्सुअली जब कोई प्योर साबित हो जाता है उसको चेस्टिटी बोलते हैं। Then next is chattel. Chattel is धन धान्य, मूवेबल प्रॉपर्टी। मूवेबल प्रॉपर्टी को हम चैटल बोलते हैं, चल संपत्ति भी कह सकते हैं। चीट is धोखा देना। चेक पोस्ट is जांच चौकी, जहां पर जांच की जाती है। सिविल लॉ is व्यवहार विधि, नॉर्मल सिविल लॉ हमें सबको पता है। सिविल मैरिज is प्रजापत्य विवाह या पंजी विवाह, जो रजिस्टर्ड मैरिज होती है। कल्यूजन, कल्यूजन इज गुप्त समझौता, ठीक है, आ, कपट संधि भी बोल सकते हैं, मतलब जब किसी को बिना बताए आप दो जने आपस में कल्यूड कर लेते हो उसको हम कल्यूजन बोलते हैं। Then colour of office, colour of office पदाभास, मतलब what type of job you are in, आप किस तरीके की पोस्ट में हैं उसको कहते हैं कलर ऑफ ऑफिस। एक तरह का फ्रेज है ये जो यूज करते हैं हम। कॉन्डोन, कॉन्डोन का मतलब होता है माफ कर देना किसी को, क्षमा करना।
कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट इज विचार या कल्पना करना, कोई भी चीज़ का क्या विचार करना। उसके बाद है आपका क्लॉग। क्लॉग का मतलब हम कहते हैं ना कोई चीज़ पे क्लॉग आ गया, क्लॉग आ गया मतलब अटकना, कोई चीज़ जब अटक जाती है उसको हम क्लॉग बोलते हैं। कोएर्सिव, कोएर्सिव इज बल प्रयोगी, जिसमें बल का प्रयोग होता है उसको हम कोएर्सिव बोलते हैं। He is putting a coercive force, coercive force means बहुत हैवी फोर्स। उसके बाद है कमीशन। कमीशन, कमीशन का मतलब क्या होता है? आयोग, जो एक ऑर्गेनाइजेशन होती है जिसमें सात आठ लोग चुने जाते हैं ताकि वो किसी चीज़ की इन्वेस्टिगेशन करें, तो इसको हम आयोग बोल देते हैं। फिर कंपेंसेटरी डैमेजेस, पता ही है हमें, क्षतिपूर्वक, अ, क्षतिपूरक प्रति क्षति, ठीक है। कंपेंसेटरी डैमेज का मतलब होता है जब आपने किसी का नुकसान किया है तो उसको जो कॉम्पेंसेशन आप डैमेजेस के लिए देते हो उसको कॉम्पेंसेटरी डैमेजेस बोलते हैं। Competent witness, competent witness is सक्षम साक्षी, केपेबल विटनेस, ठीक है, जो विटनेस केपेबल होता है, मतलब जो माइनर नहीं है, जो अनसाउंड नहीं है, तो ऐसा इंसान जिसमें, अ, जो सक्षम है उसको कहते हैं सक्षम साक्षी। साक्षी इज एविडेंस या witness. Come into force is प्रबल होना, कोई चीज़ फोर्स में आ गई। कम इनटू इफेक्ट इज लागू होना, कोई चीज़ लागू हो गई है। कंसीड, कंसीड इज स्वीकार करना, एक्सेप्ट करना, मान लेना। कॉन्जुगल, कॉन्जुगल इज वैवाहिक, मतलब शादी में जो यूज होता है, ठीक है, कॉन्जुगल राइट्स हम कहते हैं ना। कंस्ट्रक्टिव इज रचनात्मक, ठीक है, दैट इज, uh, रचनात्मक, जो बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव हो। कन-, uh, उसके बाद है आपका, कॉन्ट्रडिक्शन। कॉन्ट्रडिक्शन का मतलब परस्पर विरोधी कथन, मतलब आपस में आपका वाद विवाद हो गया है, आपके सहमति नहीं मिल रही है, ठीक है। Then is convict, convict is दोषी, जो दोषी है, एक्यूज्ड, उसको हम कन्विक्ट भी बोलते हैं। कॉपीराइट, कॉपीराइट इज प्रकाशन अधिकार, प्रकाशनाधिकार, मतलब जिसको प्रकाशन करने का पब्लिकेशन राइट है उसको कहते हैं। कॉर्पोरियल, कॉर्पोरियल इज शारीरिक, ठीक है, अ, कायिक या शारीरिक। Capital punishment we all know, मृत्युदंड। क्रुएलिटी इज हिंसा, ठीक है। क्राइम इज दोष या अपराध। तो ये सारे जो वर्ड्स थे ये थे सी से शुरू होने वाले वर्ड्स जो एग्जाम में अक्सर इनका हिंदी ट्रांसलेशन आपसे पूछा जाता है। तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ईजी है, एक दो बार सुनेंगे आपको याद हो जाएगा। Till then bye bye.